नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Agri udaan के यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको Reasoning का topic दिशा परीक्षण पढ़ाएंगे। तो यह जो topic है हम स्पेशली BHU के बच्चों के लिए ले रहे हैं और इसके साथ साथ में इसका जो बेसिक है किसी भी अन्य एग्जाम में आपको काम आ जाएगा। तो इससे पहले हमने दो topic पढ़ा दिए हैं, एक तो रैंकिंग test, दूसरा क्लाक पढ़ा दिया है। जो बच्चे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो लोग प्लेलिस्ट पे जा कर के उसे भी देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम आज आपको direction test का डिटेल में जो भी बेसिक होता है वो समझाएंगे, इसके साथ साथ में कुछ क्वेश्चन कराएंगे और इसका जो है जो पीडीएफ रहेगा हम आपको Agri udaan के Telegram चैनल पे आपको सेंड कर देंगे, जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो चलिए इसका देखते हैं क्या बेसिक होता है। पहले तो, तो सबसे पहले हम जानेंगे कि जो Direction होता है, दिशा जो होती हैं, दिशाएं कितने प्रकार की होती हैं। तो मुख्य मुख्य दिशाएं जो होती हैं वो चार प्रकार की होती हैं। एक तो होता है उत्तर, दूसरा होता है दक्षिण, फिर पूर्व और पश्चिम। तो ठीक है, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जो हमें लिखित भाषा में या बोलें तो बुक के हिसाब से जो उत्तर होता है, ठीक है, वो हमेशा ऊपर की ओर होता है और दक्षिण हमेशा नीचे की ओर होता है और इधर की ओर पूरब होता है और इधर पश्चिम होता है। ठीक है, तो ये मेन जो है चार डायरेक्शंस होती हैं, इन्हीं के आधार पे हम पूरा Direction पढ़ेंगे। और इसके अलावा चार और Direction होती हैं, ठीक है, ये मेन होती हैं और वो इसकी सब डायरेक्शंस होती हैं। तो देख लेंगे वो कौन-कौन सी होती हैं। जो और भी दिशाएं हुए हैं वो ये हैं, एक तो उत्तर और पूरब के बीच की दिशा होगी जिसे हम उत्तर पूर्व कहेंगे, ठीक है, ये हो जाएगी। इसके अलावा पूरब और दक्षिण के बीच की दक्षिण पूर्व हो जाएगी, पश्चिम और दक्षिण के बीच के दक्षिण पश्चिम हो जाएगी, उत्तर और पश्चिम के बीच की उत्तर पूर्व सॉरी उत्तर पश्चिम हो जाएगी। तो इस तरीके से हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे जो दिशाएं हैं कुल मिलाकर के आठ हैं, लेकिन जो हमें मेजर पढ़नी रहती हैं वो चार ही होती हैं। एक तो उत्तर होता है, ठीक है, दूसरा दक्षिण, पूरब और पश्चिम, ये मेन दिशाएं होती हैं। इन्हीं के बेस पे हम आपको यहाँ पे जो भी है वो डिटेल में पढ़ाएंगे, ठीक है। इतना आप जान गए कि Direction कितने प्रकार की होती हैं, ठीक है, ये भी जान गए कैसे हमें याद रखना है। हमेशा जब भी आपको कोई क्वेश्चन करना है तो उत्तर को ऊपर मान के चलना है, फिर इधर पूरब मानना है, इधर दक्षिण मानना है और इधर पश्चिम मानना है, ठीक है। तो ये मेन Direction है। इसके साथ साथ में हम इसमें जब कुछ सवाल करते हैं तो हमें दायां और बायां सीखना पड़ता है कि हम अगर किसी Direction में जा रहे हैं तो दाएं कब मुड़े, कैसे मुड़ेंगे, बाएं कैसे मुड़ेंगे, ये भी हमें सीखना रहता है।
तो आप ये भी देख लेंगे। तो जैसे कि आप कोई जैसे क्लाक होती है, ठीक है, क्लाक मतलब घड़ी जो होती है, हमने घड़ी में भी सिखाया था आपको, ये जैसे घड़ी है कोई, तो इसमें क्या होता है, क्लाक हमेशा यूँ चलती है, यूँ, ठीक है, इस तरीके से चलती है। तो क्लाक वाइज डायरेक्शन में जब भी हम कोई दिशा में चल रहे होंगे, जब क्लाक वाइज घूमेंगे तो हम अपने दाएं घूमेंगे। जब भी किसी भी आप डायरेक्शन में जा रहे हो, आप अपने जस्ट जिधर की ओर जा रहे हो उसके क्लाक वाइज जब भी घूमोगे तो आप दाएं पहुंच जाओगे, ठीक है, दाएं की ओर मुड़ जाओगे। तो यहाँ देख रहे हो कि जैसे हम उत्तर की ओर चल रहे हैं, ठीक है, तो उत्तर के जस्ट तो यहाँ पे देखेंगे आप जब भी उत्तर की ओर चलेंगे, ठीक है, तो उत्तर की ओर जब आप जा रहे होंगे तो क्लाकवाइज जब भी घूमेंगे तो आप देखेंगे कि दाहिने घूम जाएंगे, यूँ क्लाकवाइज यूँ चलती है, तो आप जब भी यूँ घूमेंगे तो दायां हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे मान लीजिए आप पूरब की ओर चल रहे हैं ऐसे, ठीक है, तो पूरब की ओर चलने पर पाएंगे जैसे ऐसे जा रहे हैं तो जस्ट क्लाकवाइज घूमेंगे तो ऐसे दायां आपका हो जाएगा इस तरीके से। इसी तरीके से दक्षिण में आपका हो जाएगा, इसी तरीके से जब आप पश्चिम में चल रहे होंगे तो ऐसे घूमेंगे तो आपका दायां हो जाएगा। कुल मिला के जब भी क्लाकवाइज ये आप डायरेक्शन ऐसे जब घूमेंगे तो आपका दायां होगा। अब बात करेंगे कि बायां कब होगा। तो बायां जो होगा वो एंटी क्लाकवाइज होगा। क्लाक की जो सुइयाँ होती हैं जब उनके विपरीत चलोगे, जैसे क्लाक ये है, ठीक है, तो आप जब यूं डायरेक्शन चलने लगोगे तब क्या हो जाएगा, एंटी क्लाक हो जाएगा। तो आप यहाँ देख पा रहे हैं, मान लीजिए कि आप उत्तर की ओर जा रहे हैं तो उत्तर उत्तर क्या होता है, ऊपर की ओर होता है, तो आप जस्ट यूं बाएं मुड़ेंगे ऐसे हल्का सा, तो ये क्या हो जाएगा, एंटी क्लाकवाइज। ऐसे जब भी मुड़ेंगे तो एंटी क्लाकवाइज हो जाएगा, तो आप यूं मुड़ेंगे तो बाएं मुड़ जाएंगे, ठीक है। फिर देख पा रहे हैं ऐसे पश्चिम की ओर अगर आप जा रहे हैं तो एंटी क्लाकवाइज घूमेंगे बाएं हो जाएंगे, दक्षिण की ओर जा रहे हैं तब एंटी क्लाक बाएं हो जाएंगे, या पूर्व की ओर जा रहे हैं तब एंटी क्लाक बाएं हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका हो गया दायां बायां, ठीक। या फिर आप यूँ समझ लीजिए कि आप जब भी दायां बायां निकालिए तो अपने आप को यहाँ पे रख के देखिए, ठीक है, कि आप हम आप ये समझ लीजिए कि आप जो है यहाँ से उत्तर की ओर जा रहे हैं तो आप उत्तर की ओर देख रहे हैं तो आपका दाहिना हाथ दायां हो जाएगा, आपका बायां हाथ बायां हो जाएगा, ठीक है। या आप मान लीजिए कि पूरब की ओर जा रहे हैं तो आपका दाहिना हाथ दायां हो जाएगा और आपका इधर बायां हाथ बायां हो जाएगा, ठीक है। जब आप पूरब की ओर जाते हुए पूरब की ओर देखेंगे तो आपका दाहिना हाथ दायां, बायां हाथ बायां हो जाएगा। इसी तरीके से सारी डायरेक्शंस होंगी, ठीक। तो आप इतना सीख गए हैं, और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो वीडियो को रिपीट करके दोबारा देख लेंगे तो सारा समझ में आ जाएगा। फिर एक चीज़ होती है इसी में हमें सीखना रहता है, जैसे पाइथागोरस प्रमेय होती है उसके अकॉर्डिंग कुछ सवाल लगाने रहते हैं। हमें जब दूरी निकालनी होती है तब हम पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर पाइथागोरस प्रमेय क्या कहती है कि जो कर्ण होता है, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। ये पाइथागोरस प्रमेय से निकला हुआ एक सूत्र होता है, ठीक है। ये पाइथागोरस प्रमेय का ही सूत्र होता है। तो इसी के अकॉर्डिंग हम लोग क्या करते हैं, सवाल सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे जैसे एक देख लीजिए, एक त्रिभुज है, ठीक है, जो कि समकोण त्रिभुज है। तो इसमें ये डायरेक्शन देख पा रहे हैं, लंब है, ये जो है आधार है और ये जो भुजा है वो कर्ण है, ठीक है। तो ये दोनों भुजाएं समान हैं, ठीक है। और यहाँ से ये इसके जो सामने की भुजा है वो कर्ण कहला रही है, ठीक है, और ये लंब है और ये आधार है, ठीक। तो इस तरीके से आपको जब भी कोई डायरेक्शन में आप चलेंगे और कुछ दूरी चलने पे आपको कभी दूरी निकालना हो जाता है तो आप इस जो है पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करके दूरी निकाल सकते हैं, जो कि हम आपको जब सवाल कराएंगे तो समझा देंगे अच्छी तरीके से, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आप सीख गए हैं। अब हम आपको बताएंगे कौन-कौन से तरीके से सवाल आते हैं। तो सबसे नंबर वन हम देखेंगे टाइप वन जो हमारा है कि घड़ी की दिशा में या विपरीत दिशा में मुड़ने पर संबंधित जो सवाल होते हैं वो आपको बताएंगे। घड़ी की दिशा में या फिर विपरीत दिशा में, जो मैंने आपको अभी सिखाया था कि क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो यहाँ पे पहला हम उदाहरण देखेंगे। पहला है कि एक मनुष्य पश्चिम की ओर मुख करके खड़ा है, पश्चिम की ओर खड़ा है, ठीक है। ध्यान से आपको समझना है जो हम आपको बता रहे हैं, अच्छे से समझ लीजिए। पश्चिम की ओर खड़ा है मतलब हमने आपको दिशाएं बताई जो हैं, कितनी बताई हैं, चार, ठीक है। कौन कौन सी चार? एक तो ये मैंने बताया आपको, ऊपर होता है उत्तर, ठीक है, इधर होता है पूर्व, और इधर होता है पश्चिम, और इधर होता है दक्षिण, ठीक है। आप यहाँ कह रहा है कि आप कोई मनुष्य पश्चिम की ओर मुँह करके खड़ा है, अब इधर खड़ा है यहाँ की ओर, ठीक है। फिर कह रहा है वह पहले घड़े के विपरीत दिशा में 90 अंश घूमता है, एंटी क्लॉकवाइज। हमने कहा एंटी क्लॉकवाइज मतलब जैसे कोई ये घड़ी है तो आप क्या करेंगे, घड़ी के विपरीत मतलब यूं चलेंगे, ठीक है। तो एंटी क्लॉकवाइज का मतलब यही होता है। तो एंटी क्लॉकवाइज देख पा रहे हैं, ठीक है। तो जब यहाँ कोई व्यक्ति खड़ा था तो 90 अंश घूमा, मतलब यहाँ से इतना पूरा क्या हो जाएगा, 90 अंश इधर चला जाएगा, ठीक। फिर कह रहा और फिर 135 अंश उसी दिशा में घूमता है। अब इस स्थान से मतलब जो है 135 घूमेगा तो 90 यहाँ तक पहुँच जाएगा, प्लस इसके बीच का पहुँच जाएगा पैंतीस, ठीक है, 45, तो यहाँ इस दिशा में आ जाएगा टोटल मिला करके। फिर कह रहा है कि अंत में वह 270 घड़ी की दिशा में घूमता है। यहाँ पे आ चुका है, यहाँ से पश्चिम से यहाँ तक आ चुका है। अब यहाँ से कह रहा है 270, तो इसके जस्ट सामने अगर देखेंगे तो 180 पहुँच जाएगा, ठीक है। और अब कितना बचा हमें, 90 और चलाना है, तो 90 यहाँ पर पहुँच जाएगा। तो मतलब कुल मिला के हमारा जो आंसर इसका निकलेगा वो क्या निकलेगा, उत्तर पश्चिम। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी। लेकिन आप इसको अगर समझ नहीं पाए तो थोड़ा सा नीचे देखेंगे, आपको सही समझ में आ जाएगा। हम आपको एक ट्रिक बता रहे हैं, उससे याद कर, मतलब उसको आप समझ लेंगे तो उसके अकॉर्डिंग आप सीख लेंगे। जैसे जब भी इस प्रकार के कोई सवाल आ जाते हैं तो आपको क्या कहना है, एक तो घड़ी की दिशा में लिखना है आपको, घड़ी की दिशा में जितना भी चला है शुरू से लेकर अंत तक जितना भी घड़ी की दिशा में चला गया है उसका योग टोटल लिख लेंगे आप, ठीक है, उसका योग टोटल कर लेंगे। फिर आप क्या करेंगे, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जितना भी घुमा है उतना आप टोटल मिला करके लिख लेंगे, ठीक है। अब इसको लिखने के बाद जो इसका अंतर निकलेगा, ठीक है, इन दोनों का ज़्यादा वाले से कम वाला घटा देना है। और आपको ये तो पता ही होगा कौन सी वैल्यू ज़्यादा है और कौन सी कम है। जो वैल्यू ज़्यादा है हमेशा उसी दिशा में बाद में चलाना रहेगा। तो इतना क्या कहना है आपको, क्लॉकवाइज जितना भी चलता है उसको नोट करना है, एंटी क्लॉकवाइज जितना चलता है उसको नोट करके फिर इनका अंतर निकाल लेना है। जैसे देखो कैसे, मान लीजिए कि इस सवाल में क्या था, क्लॉकवाइज 270, मतलब लास्ट जो स्टेप था उसमें क्या था कि 270 अंश जो है लास्ट में घुमा, तो जो घड़ी की दिशा में था 270 घुमा, ठीक। और एंटी क्लॉकवाइज कितना घुमा गया, पहले 90 चला गया, फिर 135, तो टोटल मिला के 225 हुआ। अब देखिए यहाँ क्लॉकवाइज ज़्यादा है तो ज़्यादा वाले से हम कम वाला घटा देंगे तो हमारा कितना निकलेगा, 45। लेकिन 45 कौन सा निकलेगा, क्लॉकवाइज वाला। तो क्लॉकवाइज मतलब घड़ी की दिशा में 45 निकलेगा। अब मान लीजिए हमारा फिगर ये था, पहला वाला देखिए कि पहले तो कोई व्यक्ति था पश्चिम की ओर खड़ा था, ठीक है, हमारा कितना ज़्यादा हुआ, 45 अंक, कौन सा, क्लॉकवाइज। यहाँ पे देख पा रहे हैं अच्छी तरीके से कि ये क्लॉकवाइज जो है 45 अंश ज़्यादा है। तो यहाँ से जहाँ खड़ा था वहाँ से क्लॉकवाइज 45 आप घुमा दीजिए, बस आपका आंसर आ जाएगा। तो इस पश्चिम से जब भी 45 अंक अंश चलेगा तो यहाँ बीचों बीच में एक डायरेक्शन में पहुँच जाएगा। तो ये बीचों बीच की डायरेक्शन जो होती है वो क्या होती है, उत्तर पश्चिम। अब इनके इनके सबके बीच 90 90 अंश का कोण होता है, तो बीच का जो आधा रहेगा वही 45 होगा। तो ये एक तरीका था, ऐसे भी आप सीख सकते थे इसको, ठीक है। अच्छा, एक तो हमने आपको जो ट्रिक बताई, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का योग करके ज़्यादा वाले से कम वाला घटा देना है, और जो ज़्यादा वाला रहेगा वो शुरू से जहाँ से व्यक्ति खड़ा था वहाँ से जिस दिशा में निकल रहा है उसी दिशा में आप घुमा देंगे। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है कि आप इसको फिगर द्वारा कर सकते हैं। कैसे? जैसे ये फिगर है मान लीजिए, अब यहाँ पे कोई व्यक्ति प्रारंभ में ये ये खड़ा है मान लीजिए पश्चिम की ओर मुँह करके, तो पहले देख लीजिए, आप अच्छे से देख पा रहे होंगे कि 90 अंश जो है एंटी क्लॉकवाइज चला, मतलब ये पहुँचा, ठीक है। फिर 135 अंक यहाँ से दूसरे स्टेप में यहाँ तक पहुँचा, 135 अंक। कुल मिला के जो दूरी तय की गई वो कितनी तय की गई, 225 यहाँ पे पहुँच गए, ठीक है। अब यहाँ पर पहुँचने के बाद लास्ट में 270 अंश जो है क्लॉकवाइज घूम गए, तो क्लॉकवाइज हमेशा ऐसे चलता है, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक पहुँचे। तो अब यहाँ पश्चिम ये ये जो डायरेक्शन थी हमारी स्टार्टिंग डायरेक्शन थी, और पहुँच कहाँ गए ये, तो ये डायरेक्शन हमारी कौन सी निकली, उत्तर पश्चिम। तो ये कहना थोड़ा सा डिफिकल्ट है, इसमें आपको स्टेप स्टेप फिगर बना बनाना पड़ेगा, लेकिन अगर आप ऐसे ना करके जो मैंने पहले बताया उस तरीके से करेंगे तो बहुत आसानी से सीख जाएंगे। चलिए इसको हम अगले सवाल में आपको और क्लियर कर देते हैं। तो अगला सवाल है, राम उत्तर पश्चिम दिशा में मुँह करके खड़ा है। देखिए उत्तर पश्चिम दिशा में खड़ा है, ठीक है। अभी आप इसको पहले सवाल अच्छे से रीड कर लीजिए, नोट करके रख लीजिए, फिर आगे हम इसको समझाते हैं स्टेप टू स्टेप। कह रहा वह पहले 45 अंश दक्षिण मतलब क्लॉकवाइज, फिर 135 अंश उसी दिशा में घूमता है, इसके बाद 90 अंश वामावर्त मतलब एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, और अंत में वह फिर 180 अंश उसी दिशा में घूमता है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे 135, ठीक है, और ये 45 दोनों क्या है क्लॉकवाइज, मतलब तो जो दक्षिणावर्त होगा वो 180 अंश टोटल घूम जाएगा। कितना घूमेगा दक्षिणावर्त, क्लॉकवाइज जो होगा वो 180 अंश घूम जाएगा, ठीक है। एंटी क्लॉकवाइज का क्या क्या कहा गया है, एंटी क्लॉकवाइज में 90 अंश और 180 अंश, तो 180 और 90 270, तो एंटी क्लॉकवाइज जो हो जाएगा वो हो जाएगा 270। आप देख पा रहे होंगे आप एंटी क्लॉकवाइज वाला ज़्यादा है, ठीक है, और ये क्लॉकवाइज कम है, तो क्लॉकवाइज को एंटी क्लॉकवाइज से घटाएंगे तो यहाँ पे जब 180 270 से घटाएंगे तो 90 बचेगा, ठीक है, 90 अंश। तो 90 अंश एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। प्रारंभिक स्थिति में था कहाँ पे राम, उत्तर पश्चिम दिशा में, ठीक है। तो हमें 90 अंश एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। आप देख पा रहे हैं जैसे ये कोई फिगर है और उत्तर पश्चिम आप देख पाएंगे तो यहाँ पे बीचों बीच में हो जाएगा उत्तर पश्चिम, और हमारा निकला क्या था एंटी क्लॉकवाइज, ठीक। तो 90 अंश हम जब घुमाएंगे यहाँ से इतनी दूरी 45 हो जाएगी, ये दूरी टोटल कितनी हो जाएगी 90। तो हमारा यहाँ राम पहले था और बाद में कहाँ आ जाएगा, यहाँ राम आ जाएगा। तो ये हमारी डायरेक्शन कौन सी होती है, मैंने आपको 8 दिशाएं बताई थी। तो पश्चिम और दक्षिण के बीच की क्या हो जाएगी, दक्षिण पश्चिम। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर चौथा हो जाएगा दक्षिण पश्चिम। आप इसको और अच्छी तरीके से यहाँ पे देख पाएंगे।
फिगर द्वारा। जैसे कह रहा है ये दिशाएं टोटल हो गई, एक उत्तर हो गई, पूरा दक्षिण पश्चिम। राम पहले कहाँ था? यहाँ पे था, ठीक है। अब पहले देखिए दक्षिणावर्त में पहले क्या घूमा, 45 अंश जो घूमा, फिर इसके बाद 135 अंश घूमा दक्षिणावर्त, ठीक। तो इसको योग करेंगे तो 180 हो जाएगा। दूसरा क्या है, बामावर्त में 90 अंश पहले घूमा, फिर 180 अंश घूमा, 270 घूम गया। अब दोनों का जब अंतर निकालेंगे 270 से ले घटाएंगे 180, 90 अंश हो जाएगा। लेकिन कौन सा 90 अंश, ये वामावर्त हो जाएगा। एंटी क्लॉकवाइज सबसे ज़्यादा है ना, तो एंटी क्लॉकवाइज घुमाना है। पहले स्थिति राम की ये थी, और हमने आपको बताया जब भी एंटी क्लॉकवाइज की बात होगी तो यूं चलेगा, यूं ये डायरेक्शन रहेगी एंटी क्लॉकवाइज की। तो यहाँ से राम यूं चलेगा कितना, 90 अंश, तो यहाँ पहुँच जाएगा। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, दक्षिण पश्चिम, ठीक है। इस वीडियो को आप ध्यान से समझेंगे तो हर एक चीज़ आपको समझ में आ जाएगी। चलिए आप अगला क्वेश्चन कराते हैं आपको। दूसरा टाइप है, जब दिशाओं के नामों में परिवर्तन से संबंधित प्रश्न आए तब क्या करेंगे आप। जैसे क्या, क्या होता है इस प्रकार के क्वेश्चन में, जैसे किसी दिशा का नाम जैसे उत्तर है तो उस उत्तर का हम लोग नाम पहले से ही परिवर्तित करके मान लीजिए दक्षिण रख दें, और फिर कोई उत्तर का दक्षिण रख दें, ठीक है, और दक्षिण का जो हम रख दें पूर्व रख दें, ठीक है, इस तरीके से आपस में बदलते रहते हैं। तो लास्ट में पूछेगा कि किसी दिशा का मतलब नाम पूछ देगा और ये क्या होगा, इस, इस तरीके से पूछता है। तो यहाँ पे जैसे उदाहरण में देख पा रहे हैं, कह रहा है यदि दक्षिण पूर्व को पूर्व कहा जाए, दक्षिण पूर्व को पूर्व कहा जाए, आप अच्छे से यहाँ देखें, हम आपको बहुत अच्छे से समझाएंगे। यहाँ पहले दिशाएं हम बना लेते हैं, ये देखिए आप, ठीक, ये हमारा ऊपर वाला नॉर्थ हो गया, मतलब उत्तर हो गया, ठीक है, ये साउथ हो गया, दक्षिण हो गया, और ये ईस्ट हो गया, और ये वेस्ट हो गया, ठीक। अब यहाँ कह रहा है दक्षिण पूर्व को पूर्व कहा जाए। अब दक्षिण पूर्व कौन सा होगा, ये दक्षिण पूर्व ये हो गया। अब इसको ही अगर हम लोग पूर्व कह दें तो सीधी बात है 45 एंगल घूम गया। तो अब हर एक चीज़ को हम 45 एंगल घुमा देंगे, पूरा टोटल का टोटल। दक्षिण पश्चिम को दक्षिण कहा जाए। अब देखिए ये दक्षिण पश्चिम था लेकिन यहाँ दक्षिण होता है, तो अब यहाँ दक्षिण आ जाएगा। तो इस तरीके से जब टोटल घुमाएंगे 45 एंगल, फिर कह रहा है आगे परिवर्तन भी इसी क्रम में होता रहे तो उत्तर को क्या कहेंगे, ये उत्तर है तो जैसी बात इसको इतना घुमा देंगे 45 एंगल, तो उत्तर हो जाएगा हमारा इसका उत्तर पूर्व। उत्तर कहाँ पे होगा, उत्तर पूर्व, तो पहला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
और इसको हम अच्छी तरीके से समझेंगे, ठीक है। यहाँ पे देख पा रहे हैं, सॉरी, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका दक्षिण पश्चिम, सॉरी, ठीक है, क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये, ये जो है ये करेक्ट आंसर होगा, सॉरी, इसको अच्छे से समझ लेंगे हम यहाँ। देखिए एक बार फिर से समझेंगे हम। पहले उसने कहा कि यदि दक्षिण पूर्व को पूर्व कहा जाए, आप पहले यहाँ पे देख पा रहे हैं दक्षिण पूर्व कहाँ होता है, ये होता है। इसको ही अगर हम पूर्व कह दें, मतलब यहाँ पे देख पाएंगे ये पूर्व हमने कह दिया, ठीक है। फिर कह रहा है कि दक्षिण पश्चिम को दक्षिण कहा जाए। अब ये दक्षिण पश्चिम है, इसको हम लोग दक्षिण कह दें के कहा जाए, और आगे भी परिवर्तन इसी क्रम में रहे तो उत्तर को क्या क्या कहेंगे। अब उत्तर ये आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ उत्तर होना चाहिए, लेकिन जब इसको हम परिवर्तन करके ले जाएंगे तो उत्तर पश्चिम यहाँ आ रहा है, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम। ठीक, इस तरीके से आप कर सकते हैं इसको। बस आपको क्या ध्यान रखना है, सारी दिशाएं वैसे ही होनी चाहिए। जिस ये मेन फिगर आपका हो गया, यहाँ पे देख पा रहे हैं ये मेन फिगर हो गया आपका, जो दिशाएं होती हैं। अब यहाँ पे परिवर्तन कराया क्या गया है, दक्षिण पूर्व को पूरब कह दिया गया है, ठीक है, और दक्षिण पश्चिम मतलब इसको जो है यहाँ पे देख पाएंगे ये मुख्य चार, ये दो तीन चार ये हो गई मुख्य होती हैं, लेकिन यहाँ पे परिवर्तन के दौरान ये सब चेंज हो गया। अब यहाँ पूर्व हो गया तो जाहिर सी बात है यहाँ दक्षिण हो जाएगा, ये, ये चीज़ दक्षिण में परिवर्तित यहाँ हो गई। तो इसी प्रकार टोटल परिवर्तन होता रहेगा। तो कह रहा उत्तर को कहेंगे क्या, ये जो उत्तर मेन चीज़ होती है तो यहाँ पे उत्तर की जगह पे उत्तर पश्चिम आ जाएगा, बस इतना ही कहना है। चलिए अगले सवाल में अच्छे से समझेंगे हम। अगला है कि यदि दक्षिण पूर्व को उत्तर कहा जाए, उत्तर पूर्व को पश्चिम कहा जाए, तो आगे भी परिवर्तन का यही क्रम जारी रहे तो पश्चिम को क्या कहा जाएगा। देखिए बहुत अच्छे से समझेंगे इसको हम। यहाँ पे पहला पॉइंट आप समझेंगे, कह रहा है जैसे चार ये दिशाएं हैं, ठीक है, यहाँ उत्तर हो गया, ये दक्षिण हो गया, ये पूरब हो गया और ये पश्चिम हो गया। अब इसने कहा क्या, दक्षिण पूर्व को उत्तर कहा जाए। दक्षिण पूर्व मतलब ये, इसको अगर हम उत्तर कह देंगे तो आप देखना उत्तर के जस्ट सामने वाली भुजा जो होती है वो क्या होती है, उत्तर के जस्ट सामने वाली दिशा होती है दक्षिण। अब यहाँ दक्षिण हो जाएगा, ठीक है। आप ये मतलब मेन नहीं होंगे, अब इसके अकॉर्डिंग हम मेन फिगर बनाएंगे, तो इसके अकॉर्डिंग ये वाली दूसरी भुजाएं हो जाएंगी। तो ये उत्तर हो गया, उत्तर के बाद जस्ट क्या आता है, पूर्व आता है इधर की ओर, तो ये पश्चिम हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे कह क्या रहा है कि दक्षिण पूर्व को उत्तर कहा जाए, ये उत्तर हो गया, उत्तर पूर्व को पश्चिम कहा जाए, उत्तर पूर्व को पश्चिम कहा जाए, जो कि यहाँ पे बन गया, उत्तर पूर्व को पश्चिम कहा जाए। तो आगे इसी क्रम में परिवर्तन होता रहे तो पश्चिम को क्या कहेंगे? अब देखिए ये पश्चिम होता क्या है, ये होता है पश्चिम, ठीक। लेकिन अब जब परिवर्तन हो जाएगा तो पश्चिम कहाँ पहुँच जाएगा? उत्तर ये हो गया, दक्षिण ये हो गया, पूर्व हो गया, पश्चिम ये हो गया। तो पश्चिम की जगह पर यहाँ आ जाएगा, यहाँ पे देख पा रहे होंगे, सॉरी पश्चिम ये हो जाएगा, और पश्चिम की जगह पे आएगा क्या? उत्तर पूर्व और दक्षिण, तो यहाँ पे आ जाएगा दक्षिण पूर्व, ठीक है। तो यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी, दक्षिण पूर्व। तो यहाँ पे सी करेक्ट आंसर हो गया। अब इसको यहाँ पे देखेंगे तो अच्छी तरीके से आपको समझ में आ जाएगा, बिल्कुल स्टेप टू स्टेप आपको समझना है और आप बहुत अच्छे से समझ जाएंगे। यहाँ पे ध्यान समझना, सब क्लियर हो जाएगा। पहला है, पहले स्टेप में कहा गया है कि दक्षिण पूर्व को उत्तर कहा जाए। अब देखिए ये मेन जो है फिगर ये है, मेन दिशाएं। अब यहाँ कह रहा है दक्षिण पूर्व को उत्तर कह दें, ये दक्षिण पूर्व होता है, इसको अगर हम उत्तर कह दें ये, तो ज आप जानते हैं उत्तर के जस्ट सामने वाली जो दिशा होती है वो क्या होती है? दक्षिण। जैसे उत्तर ये है तो ये कौन सी होगी? दक्षिण। तो इसके अकॉर्डिंग ये दक्षिण हो जाएगी जा करके, ठीक है। फिर कह रहा है उत्तर पूर्व को पश्चिम कहा जाए। यहाँ पे उत्तर पूर्व कहाँ है? ये ये उत्तर पूर्व है। अब उत्तर पूर्व को कहा क्या जाए? पश्चिम। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं हमने पश्चिम कह दिया, ओके। जाहिर सी बात है पश्चिम के जस्ट सामने वाली दिशा पूर्व हो जाएगी, ओके। लास्ट में क्वेश्चन कह रहा है कि जब परिवर्तन इसी क्रम में आगे जारी रहे तो पश्चिम को क्या कहा जाएगा? तो पश्चिम ये होता है। आप देख रहे हैं इस फिगर को जब परिवर्तन किए हैं यहाँ पर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो पश्चिम की जगह पर आ क्या गया? दक्षिण पूर्व। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दक्षिण पूर्व, मतलब सी ऑप्शन इसका करेक्ट था। इस सवाल का ऑप्शन क्या था? सी ऑप्शन करेक्ट था, दक्षिण पूर्व, ठीक। आप इसको जब भी सॉल्व करें तो हो सके तो इसको नोट करके तब सॉल्व करें, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, या फिर स्क्रीनशॉट लेके सॉल्व कर सकते हैं। अब देखिए मैंने आपको यहाँ पे दो टाइप सिखा दिए हैं। इसके अलावा हम आपको नेक्स्ट वीडियो में अगले टाइप सिखाएंगे, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा खिंच जाएगा और आपको ही देखने में प्रॉब्लम होगी। अब इसके कुछ हम आपको सवाल दे रहे हैं जो कि आपको घर पे करना है, मतलब होमवर्क है। तो यहाँ पे इसको आप कमेंट बॉक्स में भी आंसर लिख सकते हैं। अगर आपको किसी भी सवाल में अगर प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट करके बताना। हम जब नेक्स्ट नेक्स्ट बार जब हम इसका अगल अगले वाले टाइप लेके आएंगे तो हम वहाँ पे इनको हम पहले सवाल करा देंगे, उसके बाद आपको हम आगे बताएंगे। तो यहाँ पहला सवाल ये है, ठीक है, दूसरा ये है, तीसरा ये है होमवर्क के लिए आपके लिए, और चौथा ये है, पांचवा ये है, ठीक है, और छठा ये है, ठीक है। तो इतने सवाल आपके लिए हमने दिए हैं। बाकी इसका जो हम पीडीएफ है वो Telegram पे डाल देंगे, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं और वहाँ से इन सभी पीडीएफ्स को आप अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो अपने सभी दोस्तों तक शेयर करना, और हाँ, इस समय जो सुविधाएं हैं उसी के अकॉर्डिंग हम आपको वीडियो बना रहे हैं, तो परेशान नहीं होना है, ठीक है। लॉकडाउन की वजह से हम लोग सही से जो चीज़ होनी चाहिए उस तरीके से नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन कोशिश यही है कि आपको जितना हो सके उतना सिखाया जा सके, ठीक है। तो आप लोग क्या कहना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक शेयर करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।